Hello guys, welcome to our YouTube channel study with Aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूँ। तो देखिए, आपके आगामी वीडियो वीडियो एग्जाम के रिगार्डिंग आप सभी को Study with Aim के द्वारा प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, जिसका पार्ट सेकंड आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ। देखिए, इन प्रैक्टिस सेट्स को टोटली आईओ के पैटर्न पर तैयार किया गया है, यानी कि जिस प्रकार का आपका आगामी वीडियो वीपीडीओ का क्वेश्चन पेपर आईओ के द्वारा बनाया जाएगा, उसी तरीके का ये प्रैक्टिस सेट हमारे द्वारा बनाया गया है, जो कि वीडियो वीपीडीओ एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है। तो आप सभी लोग हमारे इस प्रैक्टिस सेट में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बने रहें। तो चलिए आज के इस प्रैक्टिस सेट को हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें, ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, ये भी Study with Aim के नाम से ही बना हुआ है और टेलीग्राम चैनल पर रात को आठ बजे क्विज़ का भी आयोजन किया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको क्विज़ के रूप में दिए जा रहे हैं, तो आपको ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज के सेशन को हम स्टार्ट करते हैं और इस सेशन का पहला क्वेश्चन है, वर्ष 1966 में सुमेरु संग्रहालय की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो देखिए, सुमेरु संग्रहालय की स्थापना की गई थी वर्ष 1966 ईस्वी में और किसके द्वारा? डॉक्टर मदन चंद भट्ट के द्वारा सुमेरु संग्रहालय की स्थापना की गई, यानी कि ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, बैगुल बांध कहाँ पर अवस्थित है? देखिए, बैगुल बांध है आपके कहाँ पर? सितारगंज में, यानी कि उधम सिंह नगर जनपद में यह बांध स्थित है। और कहाँ पर, किस नदी पर यह बांध स्थित है पूछ लिया जाए तो आपको याद रखना है बैगुल और दूसरा सुखली, बैगुल और सुखली नदियों पर यह बांध बनाया गया है, जो कि 1968 में, वर्ष 1968 में बनकर पूरा हुआ। अगला क्वेश्चन है, टोंस घाटी में किस स्थान पर एशिया का सबसे ऊंचा चीड़ वृक्ष खड़ा था जो वर्ष 2007 के तूफान में गिर पड़ा? तो देखिए, यह स्थान था किरौली नामक स्थान, जहां पर एशिया का सबसे ऊंचा चीड़ का वृक्ष खड़ा था और यह वृक्ष 2007 के तूफान में गिर गिर पड़ा था। अगला क्वेश्चन है आपका, बिनसर महादेव मंदिर स्थित है। बिनसर महादेव का मंदिर कहाँ पर अवस्थित है? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका पौड़ी गढ़वाल में, ये आपको याद रखना है।
एक बिनसर महादेव मंदिर जो है ये आपके अल्मोड़ा जनपद में स्थित है और एक आपके पौड़ी गढ़वाल में भी स्थित है। इस पॉइंट को भी आप याद रखेंगे। पौड़ी गढ़वाल का जो बिनसर महादेव मंदिर है ये पौड़ी गढ़वाल के किस स्थान पर स्थित है ये भी पूछा जा सकता है, तो आपको याद रखता है पौड़ी गढ़वाल के थलीसैंण नामक स्थान पर बिनसर महादेव मंदिर स्थित है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, नारायण सिंह थापा की पहली वृत्त चित्र का नाम बताइए। तो देखिए नारायण सिंह थापा की पहली वृत्त चित्र कौन सी है, इनमें से करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका मित्रता की यात्रा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कमलेंदुमती शाह को किस वर्ष पद्म भूषण सम्मान दिया गया? कमलेंदुमती शाह जो है ये पद्म भूषण सम्मान से सम्मानित हैं और यह सम्मान इन्हें मिला था 1958 में। अगला क्वेश्चन है, अलविदा कुमाऊं यानी कुमाऊं से गोरखों की वापसी नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो देखिए अलविदा कुमाऊं नामक पुस्तक के लेखक बताने हैं तो professor professor L L Verma यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, टिहरी रियासत में पौण टूटी किस प्रकार का कर था? देखिए टिहरी रियासत में पौण टूटी जो था ये आयात निर्यात कर था। अगला क्वेश्चन है, छोटे छोटे पक्षी कागज की नाव रचना है। छोटे छोटे पक्षी और कागज की नाव ये रचना है शैलेश मटियानी की। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सोमाली गाड़ किसकी सहायक नदी है? देखिए सोमाली गाड़ जो है ये सहायक नदी है कोसी नदी की। अगला क्वेश्चन है, राज्य में जनसंख्या की दृष्टि से चौथा सबसे बड़ा जिला कौन सा है? देखिए राज्य में जनसंख्या की दृष्टि से चौथा सबसे बड़ा जिला बताना है तो नैनीताल जिला यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जाख मेला लगता है, जाख मेले का आयोजन कहाँ पर किया जाता है? गुप्त काशी में जाख मेला लगता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सजवाण जाति से संबंधित गढ़ था। सजवाण जाति से संबंधित गढ़ है इनमें से कुइली गढ़, ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानसा किसके पुत्र थे? देखिए मानसा पुत्र थे बलभद्र शाह के। अगला क्वेश्चन है, गोरखा शासन में वह कौन सा कर था जिससे सैनिकों को वेतन दिया जाता था? तो देखिए गोरखा शासन काल में सैनिकों को दिया जाने वाला कर किस वेतन से दिया जाता था, सैनिकों को दिया जाने वाला जो कर था, तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा देखिए पुगाड़ी कर। गोरखा शासन काल में ये कर था पुगाड़ी कर, जिससे सैनिकों का वेतन दिया जाता था। अगला क्वेश्चन है, टिहरी का पहला भूमि बंदोबस्त हुआ था। टिहरी का पहला भूमि बंदोबस्त हुआ था वर्ष 1823 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, रामडोला का मेला कहाँ लगता है? देखिए रामडोला मेले का आयोजन किया जाता है खटीमा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से प्रथम बद्री के नाम से जाना जाता है। प्रथम बद्री के नाम से वृद्ध बद्री जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, किनके द्वारा वर्ष 1918 में देहरादून में होम रूल लीग की शाखा स्थापित की गई थी? तो देखिए देहरादून में होम रूल लीग की शाखा को वर्ष 1918 में स्थापित किया गया और किसके द्वारा किया गया?
इसका राइट आंसर हो जाएगा स्वामी विचारानंद के द्वारा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हरिया पर्वत स्थित है। हरिया नामक पर्वत है कहाँ पर? देखिए अल्मोड़ा में स्थित है हरिया पर्वत। अगला क्वेश्चन है, चंद्रौली नामक आभूषण पहना जाता है। चंद्रौली नामक आभूषण आपके पहना जाता है गले में। अगला क्वेश्चन है, सामाजिक विषय पर आधारित तिमली लोकगीत किस जनजाति में प्रसिद्ध है? देखिए सामाजिक विषय पर आधारित लोकगीत है तिमली लोकगीत और यह लोकगीत प्रसिद्ध है भोटिया जनजाति में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है। देखिए पिथौरागढ़ जनपद में क्या स्थित है बताना है इनमें से, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका कटुकुनौला, हंसेश्वर मठ, जानवी नौला सभी हैं, उपयुक्त सभी। ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखेंगे, नंदा राजजात यात्रा में कितने किलोमीटर की यात्रा तय की जाती है? देखिए नंदा राजजात यात्रा में 280 किलोमीटर की यात्रा तय की जाती है, जो कि पैदल यात्रा होती है। अगला क्वेश्चन है, जौनसारी लोगों द्वारा पहने जाने वाला ऊनी पैजामा को कहा जाता है। तो देखिए जौनसारी लोगों द्वारा ऊनी पैजामा जो पहना जाता है इसे क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है झंगोली। अगला है, राज्य में आयुर्वेद की स्थापना देहरादून में कब हुई थी? तो देखिए राज्य में आयुर्वेद की स्थापना देहरादून में की गई थी वर्ष 2009 में। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला पंजीकृत स्कूल है। भारत का पहला पंजीकृत स्कूल है दून स्कूल। अगला क्वेश्चन है, उठो गढ़वालियों किसकी कविता है? देखिए उठो गढ़वालियों ये कविता है सत्यनारायण रतूड़ी की। अगला क्वेश्चन है आपका, पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल का संबंध है। पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल का संबंध है पौड़ी गढ़वाल से। अगला क्वेश्चन है, राज्य में केंद्र द्वारा नमामि गंगे अभियान शुरू किया गया। तो देखिए राज्य में केंद्र द्वारा नमामि गंगे अभियान कब शुरू किया गया था? सात जुलाई 2016 को। अगला क्वेश्चन है, विपिन चंद जोशी थल सेना अध्यक्ष रहे, कब से कब तक रहे ये बताना है। विपिन चंद जोशी जो हैं ये थल सेना अध्यक्ष रहे वर्ष उन्नीस सौ तिरानबे से चौरानबे तक। अगला क्वेश्चन है, राज्य खेल पुरस्कारों में उत्तराखंड की जगह देवभूमि शब्द जोड़ा गया। तो देखिए राज्य खेल पुरस्कार का नाम बदलकर देवभूमि खेल पुरस्कार रख दिया गया और कब रखा गया ये बताना है। करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का वर्ष 2015 में। अगला देखेंगे, किस पवार शासक को गढ़वाल का अशोक या कृष्ण कहा जाता है? तो देखिए ये पवार शासक हैं अजय पाल, जिन्हें गढ़वाल का अशोक एवं कृष्ण कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, पासपोर्ट को हिंदी में कहते हैं। देखिए पासपोर्ट को हिंदी में क्या कहा जाता है? पारपत्र कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, कीर्तिपुर किसका प्राचीन नाम है? कीर्तिपुर प्राचीन नाम है जोशी मठ का। अगला क्वेश्चन देखेंगे, रामताल गार्डन स्थित है। रामताल गार्डन ये आपका है देहरादून में। अगला क्वेश्चन है, एबट पर्वत स्थित है। एबट पर्वत है उत्तराखंड राज्य के चंपावत जनपद में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, नैनीताल राजभवन किस शैली में निर्मित है? नैनीताल राजभवन की शैली बतानी है, तो ये है यूरोपीय शैली, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखेंगे गुघाल मेला कहाँ लगता है? गुघाल नामक मेला लगता है देखिए हरिद्वार में। अगला क्वेश्चन है, टिहरी में कुंजड़ी वन आंदोलन कब हुआ था? तो देखिए कुंजड़ी वन आंदोलन हुआ था कहाँ पर? टिहरी गढ़वाल में। और किस वर्ष हुआ था? वर्ष 1904 में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उत्तम का विलोम शब्द है। देखिए उत्तम का विलोम शब्द क्या हो जाएगा इनमें से? उत्तम का विलोम शब्द हो जाएगा अधम। अगला क्वेश्चन है, प्रष्टव्य, प्रष्टव्य किसे कहा जाता है? प्रष्टव्य कहा जाता है पूछने योग्य को। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा अल्प विराम चिन्ह है? इनमें से अल्प विराम चिन्ह बताना है, तो अल्प विराम चिन्ह हो जाएगा आपका ये वाला, यानी कि ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, जस दुल्हा तस बनी बाराती का अर्थ है। तो देखिए ये आपका एक लोकोक्ति दी गई है, जस दुल्हा तस बनी बाराती, इसका अर्थ बताना है। तो इस लोकोक्ति का सही अर्थ हो जाएगा सभी साथी एक ही जैसे। अगला क्वेश्चन है, निम्न वाक्यों में से संयुक्त वाक्य कौन सा है? देखिए इन वाक्यों में से संयुक्त वाक्य है आपका उसने खाना खाया और सो गया, ये आपका संयुक्त वाक्य है। अगला क्वेश्चन है, अरे उसने तो कमाल कर दिया वाक्य है। तो देखिए अरे उसने तो कमाल कर दिया, ये किस प्रकार का वाक्य है? ये वाक्य हो जाएगा आपका देखिए विस्मयादि बोधक वाक्य, क्योंकि यहाँ पे विस्मयादि बोधक चिन्ह का प्रयोग किया गया है। अगला क्वेश्चन है, बहाव शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय कौन सा है? बहाव शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय बताना है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका आओ। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पाठशाला किस प्रकार का शब्द है? पाठशाला है आपके किस प्रकार का एक यौगिक शब्द है पाठशाला। देखिए अगला क्वेश्चन है, इनमें से अपादान कारक की विभक्ति है। अपादान कारक का विभक्ति चिन्ह क्या होता है? से अलग, यानी कि ऑप्शन डी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वाक्य के अशुद्ध भाग का चयन कीजिए। तो देखिए वाक्य में अशुद्ध भाग बताना है, एक पूरा वाक्य दिया है आपको, कोई त्रुटि नहीं, तो तुम्हारी पुस्तक तुम कक्षा में आते हो साथ क्यों नहीं लाते। तो इस वाक्य में अशुद्ध भाग कौन सा हो जाएगा? जो तुम, तो तुम्हारी पुस्तक, ये आपका अशुद्ध भाग है। अगला है, आवेदन पत्र की शुरुआत सबसे ऊपर किस तरह से की जाती है? तो देखिए आवेदन पत्र जो होता है इसकी शुरुआत की जाती है सबसे ऊपर से बाएं तरफ से, ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हाँ आप आइए किस प्रकार का वाक्य है? तो ये वाक्य है आपका स्वीकृति बोधक वाक्य। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जांचकर्ता कौन सा शब्द है? जांचकर्ता शब्द हो जाएगा संकर शब्द। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। तो देखिए वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द बताना है। तो देखिए वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है इनमें से कौन सा? द्वंद्व, यानी कि ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला देखेंगे किस शब्द की रचना प्रत्यय से हुई है। तो देखिए प्रत्यय से किस शब्द की रचना हुई है, बताइए जिन लोगों को आंसर आ रहा है कमेंट सेक्शन में। तो देखिए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा भगोड़ा। अगला देखेंगे तनु का पर्यायवाची शब्द है। तनु का पर्यायवाची शब्द होता है कलेवर। अगला क्वेश्चन है आपका, सौ गुना तेज शब्द में कौन सा विशेषण है? तो देखिए सौ गुना तेज शब्द जो होता है इसमें है कौन सा विशेषण? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर आवृत्ति बोधक संख्यावाचक विशेषण। अगला क्वेश्चन है उपमान का विलोम शब्द है। देखिए उपमान का विलोम शब्द हो जाएगा इनमें से उपमेय। अगला क्वेश्चन देखेंगे ढपोर शंख का अर्थ है। तो देखिए ढपोर शंख इसका क्या अर्थ होता है? ढपोर शंख का अर्थ होता है बेवकूफ। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से वाक्य के शुद्ध रूप का चयन कीजिए। तो देखिए आपको वाक्य दिए गए हैं, इसमें शुद्ध रूप का चयन कर लेना है। करेक्ट आंसर हो जाएगा भारत में अनेक जातियां हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे निम्न में से कौन सा वर्ड संबंधी पद नहीं है? तो देखिए इनमें से वर्ड संबंधी पद नहीं है। स्लाइड शो। अगला क्वेश्चन देखेंगे निम्न में से कौन सा माउस जैसा कार्य करता है? देखिए माउस जैसा कार्य करता है ट्रैक बॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कंप्यूटर तथा मानव का संपर्क डैश के द्वारा होता है। तो देखिए कंप्यूटर तथा मानव का संपर्क किसके द्वारा होता है? इनपुट एवं आउटपुट के द्वारा। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखेंगे हाल ही में सीआरपीएफ ने अपना तिरासीवां स्थापना दिवस कब मनाया है? तो देखिए सीआरपीएफ ने अपना तिरासीवां स्थापना दिवस मनाया है। कब मनाया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का 27 जुलाई को। अगला क्वेश्चन देखेंगे निम्न में से विषम मात्रिक छंद है। तो देखिए इनमें से विषम मात्रिक छंद कौन सा है? करेक्ट आंसर हो जाएगा कुंडलिया और छप्पई दोनों हैं, तो ए और बी दोनों, यानी कि ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे यदि गिफ्ट का कोड एच एच जी एस है तो वाटर का कोड क्या होगा? तो देखिए यदि गिफ्ट का कोड है एच एच जी एस तो वाटर का कोड हो जाएगा, देखिए क्या हो जाएगा, X Z U D S. अगला देखेंगे तीन अलार्म क्रमशः दस पंद्रह तीस मिनट के अंतराल पर बजते हैं। यदि वे एक साथ सुबह नौ पर बजे हैं तो फिर वे कितने बजे बजेंगे? तो ये बताना है। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर सुबह साढ़े नौ बजे। अगला क्वेश्चन देखेंगे प्रस्तावना निष्कर्ष। देखिए यहाँ पे प्रस्तावना और निष्कर्ष ये एक युग्म बना दिया गया है, यानी कि जोड़ा बना दिया गया है। इसी तरीके से एक युग्म और बना लेना है, ढूंढ लेना है कौन सा युग्म इनमें से बना हुआ है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पे अभिवादन अलविदा। अगला क्वेश्चन देखेंगे 2024 में ओलंपिक खेलों का आयोजन किया जाएगा, कहाँ पर किया जाएगा ये बताना है। तो 2024 में ओलंपिक खेलों का जो आयोजन है ये किया जाएगा कहाँ पर? पेरिस में। अगला क्वेश्चन है, राधा मोहन कप का संबंध किस खेल से है? राधा मोहन कप का संबंध है किससे? पोलो से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, उत्पादक माल को यह कहा जाता है। देखिए उत्पादक माल को क्या कहा जाता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा पूंजीगत माल। अगला क्वेश्चन है, बुक्सा टाइगर रिजर्व किस प्रदेश में है? बुक्सा टाइगर रिजर्व है आपके कहाँ पर? पश्चिम बंगाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से राजस्थान के किस शासक को प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति पर शांति सम्मेलन के लिए पूर्ण सत्ता युक्त महादूत बनाया गया था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका महाराजा गंगा सिंह को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सेशन अभी भी शेयर नहीं किया है आप लोगों ने, जल्दी से इस सेशन को शेयर कर दीजिए और फिर आप सभी लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान भारतीय राजनीति का शांति काल किस अवधि को कहा जाता है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है प्रथम विश्व युद्ध का काल। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किसी अर्थव्यवस्था में निम्न में से कौन सा ऐसा कार्य है जो कि केंद्रीय बैंक के कार्यों में शामिल नहीं है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका सरकारी खर्च पर नियंत्रण। अगला क्वेश्चन है, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि के लिए निम्न में से कौन सा सही है? तो देखिए ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि के लिए सही बताना है, इनमें से कौन सा है? तो देखिए राइट आंसर हो जाएगा आपका एक अप्रैल 2007 से इकतीस मार्च 2012 तक। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला देखेंगे, बीकानेर नहर किस नदी से निकाली गई है? बीकानेर नहर निकाली गई है किस नदी से? सतलज नदी से। अगला क्वेश्चन देखेंगे, गवीश का संधि विच्छेद है। गवीश का संधि विच्छेद होता है गोधन ईश। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारतीय संविधान के अनुसार संघ की कार्यपालिका शक्तियां किसमें निहित होती हैं? भारतीय संविधान के अनुसार संघ की कार्यपालिका शक्तियां निहित होती है राष्ट्रपति में। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस घाट की औसत चौड़ाई ज्यादा है? तो देखिए करेक्ट आंसर है पूर्वी घाट। पूर्वी घाट की चौड़ाई, औसत चौड़ाई ज़्यादा है अदर इन घाट से जो आपके अदर घाट से यहाँ पे दी गई हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बरमूडा द्वीप किस महासागर में स्थित है? बरमूडा द्वीप स्थित है उत्तर पश्चिमी अटलांटिक महासागर में। अगला क्वेश्चन है, किस देश पर जर्मनी के आक्रमण से द्वितीय विश्व युद्ध आरंभ हुआ था? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका इस क्वेश्चन का पोलैंड। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अमेरिका के स्वतंत्रता संग्राम को समाप्त करने वाली पेरिस की संधि कब संपन्न हुई थी? तो देखिए पेरिस की संधि संपन्न हुई थी सत्रह सौ तिरासी ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता निम्न में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी? तो देखिए, सिंधु घाटी सभ्यता जो थी ये किस सभ्यता की समकालीन नहीं थी ये बतानी है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा क्रीट की सभ्यता के समकालीन। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 1919 में अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन किस स्थान पर हुआ था? तो देखिए, अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन कब हुआ था पूछा जाए तो वर्ष 1919 आप याद रखेंगे और यह सम्मेलन हुआ था दिल्ली में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत में लोकनायक की पदवी के साथ कौन संबंधित है? तो देखिए, भारत में लोकनायक की पदवी के साथ संबंधित हैं जयप्रकाश नारायण। अगला क्वेश्चन है, I T C Z का पूर्ण रूप है। तो देखिए, I T C Z का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल ट्रॉपिकल कंजर्वेशन जोन, यानी कि ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, एन आई एस का पूर्ण रूप है। तो देखिए, एन आई एस का फुल फॉर्म होता है नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल, यानी कि ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कौन सी भाषाएँ बाद में जोड़ी गई थी? तो देखिए, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कौन सी भाषाएँ हैं जो कि बाद में जोड़ी गई थी? ये भाषाएँ हैं सिंधी, कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली, यानी कि ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला देखेंगे, भारतीय महानियंत्रक और महालेखा परीक्षक किसके लिए एक मित्र, दार्शनिक और मार्गदर्शक के रूप में कार्य करता है? तो लोक लेखा समिति के लिए यह मित्र, दार्शनिक और मार्गदर्शक के रूप में कार्य करता है। ये आपको याद रखना है, भारतीय महानियंत्रक और महालेखा परीक्षक। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य कब समाविष्ट किए गए थे? भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य समाविष्ट किए गए वर्ष 1976 में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत की सिलिकॉन घाटी स्थित है। देखिए, भारत की सिलिकॉन घाटी कहाँ पर अवस्थित है? करेक्ट आंसर हो जाएगा बेंगलुरु में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, 19वीं शताब्दी के अंत में कौन सा देश सबसे बड़ी औपनिवेशिक शक्ति के रूप में उभरा था? यह देश था ब्रिटेन, जो कि 19वीं शताब्दी के अंत में सबसे बड़ी औपनिवेशिक शक्ति के रूप में उभरा था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन सी ई में कलकत्ता, कौन सी ईस्वी में कलकत्ता और आगरा के बीच प्रथम टेलीग्राफ लाइन खोली गई थी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 1853। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किसने कहा था स्वाद का वास्तविक स्थान जिह्वा नहीं बल्कि मन है? तो यह कथन था किसका? महात्मा गांधी का। अगला क्वेश्चन है, नाना साहेब के नाम से कौन प्रसिद्ध था? नाना साहेब के नाम से प्रसिद्ध था देखिए बालाजी बाजीराव। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सूफी आदेशों को किस नाम से जाना गया? सूफी जो आदेश थे इनको जाना गया सिलसिला नाम से। अगला क्वेश्चन है, अकबर का साम्राज्य कितने सूबों में विभक्त था?
अकबर का जो साम्राज्य था ये था बारह सूबों में विभक्त। अगला क्वेश्चन है, यहूदियों के धार्मिक ग्रंथ का नाम है। यहूदियों का धार्मिक ग्रंथ होता है कौन सा इनमें से? तोराह। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के खंडहर निम्नांकित में से किस नदी के तट पर पाए जाते हैं? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। जो आपकी नदियां दी गई है इनमें से कोई नहीं, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर आपको इस क्वेश्चन का राइट आंसर आ रहा है तो कमेंट करके बताइएगा हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के खंडहर किस नदी के तट पर पाए जाते हैं, कौन सी ये नदी है? आंसर आ रहा है, जल्दी से कमेंट कीजिएगा कमेंट सेक्शन में। तो ओके गाइस, आज के सेशन में इतना ही। I hope आप सभी को आज का ये सेशन काफ़ी पसंद आया है, आ गया होगा। अगर आप सभी को आज का ये सेशन काफ़ी पसंद आता है तो इस सेशन को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।